नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष राठौर। शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको अभी दो दिन पहले बताया था, हमारे देश की छठी Vande Bharat express लॉन्च होने जा रही है छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के बीच में। दोस्तों Bilaspur से लेकर नागपुर के बीच में ये Vande Bharat Express चलने वाली है। चार सौ बारह किलोमीटर का ये सफर तय करेगी पचहत्तर के एम पी एच की एवरेज स्पीड से। तो ये ट्रेन जो है जिसके बारे में मैंने आपको टेंटेटिव शेड्यूल बताया था वो बिल्कुल सच साबित हुआ है। अभी अभी उसका जो शेड्यूल है वो आ चुका है और I R C T C की वेबसाइट पर अभी टिकट बुकिंग शुरू हो चुकी है और किसी ऐप पर आपको भी जानकारी नहीं मिलेगी। और हम लोगों को ग्यारह तारीख का पता है कि इसका इनॉग्रल रन होना है। ग्यारह की बुकिंग तो अभी नहीं दिखा रहा है, लेकिन बारह की बुकिंग अभी स्टार्ट हो चुकी है। तो बारह दिसंबर दो हज़ार बाईस की बुकिंग को देखते हैं और मैं आपको बताता हूं कि अभी प्राइसिंग क्या रखी गई है। बाकी कल इनॉग्रल रन होने वाला है, ये आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। तो देखते हैं कितना प्राइसिंग है अभी। तो दोस्तों हम आ गए हैं अब I R C T C के साइट पर और इस वेबसाइट पर हम आकर के अब डालते हैं Bilaspur बी एस पी और यहां से नागपुर एन जी पी। और अगर मैं आपको ग्यारह तारीख को दिखाता हूं तो फिलहाल अभी यहाँ पे कोई Vande Bharat Express का जानकारी नहीं है। और इसके बाद तो आपके सामने है Vande Bharat express two zero eight two five, पाँच घंटे तीस मिनट में सफर तय करेगी। और मैंने जैसे कि आपको बताया था कि दुरंतो एक्सप्रेस पाँच घंटे पैंतालीस मिनट जो यहाँ पे ले रही है उससे ये कम लेगी। लेकिन बात यह भी है कि दुरंतो एक्सप्रेस का ना तो Bilaspur ना ही नागपुर टिकट बुक होता ही नहीं है, तो फिर ये ट्रेन तो यहाँ पर किसी काम की फिलहाल नहीं रही। तो यहाँ पर सबसे फास्ट और सबसे अच्छी service provide Vande Bharat express ही करा पाएगी। तो अब देख लेते हैं चेयर कार का प्राइस क्या दिखा रहा है, एक हजार पिछहत्तर रुपए। और देख सकते हैं आप टिकट जो है अवेलेबल है। और इसके साथ में अब हम देख लेते हैं एग्जीक्यूटिव चेयर कार का कितना प्राइस दिखा रहा है, दो हजार पैंतालीस रुपए। और जैसे कि मैंने आपको बताया था सैटरडे को इसका ऑफ रहेगा, सैटरडे को ही इसका ऑफ आया है। कई सारे आर्टिकल्स में डिफरेंट डिफरेंट डेज दिखा रखे थे जो कि गलत साबित हुए हैं। जो मैंने आपको बताया था सैटरडे वो ही इसका ऑफ डे रहने वाला है। अब मैं आपको इसका शेड्यूल दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने आपको शेड्यूल बताया था वैसा ही है। बस दोस्तों एक चेंज ये आया है कि एक जो हॉल्ट है वो बढ़ गया है राजनंदगांव में, और रायपुर में जो पांच मिनट का पहले टेंटेटिव शेड्यूल में हॉल्ट बता रहे थे वो दो मिनट का ही रह गया है। तो राजनंदगांव में अब ये ट्रेन रुकेगी और देख सकते हैं आप वहां पर स्टॉपेज है। छह बज के पैंतालीस मिनट पर सुबह निकलेगी। उसके बाद आप जिस तरीके से ये पूरा देख पा रहे हैं बारह बज के पंद्रह मिनट पर दोपहर में ये नागपुर पहुंच जाएगी। बिल्कुल एग्जैक्ट मैंने यही आपको बताया हुआ है। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से इसकी वापसी की जर्नी होगी।
तो हम लोगों के सामने अब है B S P Vande Bharat express two zero eight two six. ये नागपुर से बिलासपुर के बीच में चलेगी। बिल्कुल वही टाइमिंग है जो मैंने आपको बताई थी। दोपहर में दो बज के पाँच मिनट पर ये ट्रेन निकलेगी और उसके बाद शाम को सात बज के पैंतीस मिनट पर बिलासपुर पहुंच जाएगी। तो आपके सामने जो टाइमिंग है बिल्कुल सही साबित हुई है। सैटरडे इसका ऑफ है। यहाँ पर हावड़ा दुरंतो के साथ इसका कंपटीशन है और हावड़ा दुरंतो जो है उसकी टिकट भी यहाँ पर बुक होती है। तो यहाँ पर पाँच घंटे चालीस मिनट दुरंतो ले रही है और पाँच घंटे तीस मिनट वंदे भारत ले रही है। तो ये दो फास्टेस्ट ट्रेन यहाँ पर अब हो जाएंगी नागपुर से बिलासपुर के बीच में। अब फेयर देख लेते हैं चेयर कार का। दोस्तों अभी डाटा जो है फ्रेश फ्रेश ऐड हो रहा है, यही कारण है कि एरर आ रहा है नागपुर से बिलासपुर वाली ट्रेन के प्राइस को देखने में। तो प्राइसिंग तो नहीं दिख रही है, बाकी रात तक ही ठीक हो जाना चाहिए। और देख लीजिए आप, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ चेयर कार का भी booking are not allowed at this time आ रहा है, तो ये भी हो जाना चाहिए। एग्जीक्यूटिव चेयर कार में भी यही दिखा रहा है। तो two zero eight two six ये ट्रेन जो है वापसी की ट्रेन होगी, नागपुर से बिलासपुर जाएगी। तो ये नंबर होने वाले हैं नए VANDE BHARAT EXPRESS के, छठी VANDE BHARAT EXPRESS. आपसे कुछ बात करनी थी, मैंने पिछली वीडियो में आपसे पूछा था, मुझे इस रूट के बारे में ज़्यादा नहीं पता है, आप लोग बताइए कि ये कामयाब होगी कि नहीं। तो बहुत से लोगों ने बोला हंड्रेड परसेंट कामयाब होगी, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देगी। बहुत से लोगों ने कहा कि बिल्कुल कामयाब नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर एक चौथी लाइन की रिक्वायरमेंट भी है। यहाँ पर इतनी सारी मालगाड़ियाँ हैं कि मालगाड़ियों के लिए राजधानी एक्सप्रेस को भी रोकना पड़ता है। काफ़ी लोगों ने ऐसा बताया। अगर ऐसी कोई स्थिति है तो एक देखने वाली बात ये होने वाली है कि ये छठी VANDE BHARAT EXPRESS जब चलेगी तो इस पर नजर रखना जरूरी है। अगर ये ट्रेन कामयाब होती है तो इससे ये सिद्ध होगा कि रेलवे ने सोच समझ के फैसला लिया है, किसी के इन्फ्लुएंस में फैसला नहीं लिया है। और अगर कामयाब नहीं होती दिख रही होती है, कई सारी सीटें खाली जा रही होती हैं और रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रही होती है, लॉस में अगर चली जाती है, तो कहीं ना कहीं रेलवे सोच समझ के फैसला नहीं ले रहा है और VANDE BHARAT EXPRESS को जिन अच्छे रूटों पर अभी भी चलाया जा सकता है वहां पर नहीं चलाया जा रहा है। ये इस बात से सिद्ध हो जाएगा अगर ये कामयाब नहीं होती दिख रही है। तो नॉर्थ ईस्ट वेस्ट में कई ऐसे रूट हैं जहां पर इस तरह की ट्रेन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है और कहीं ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट भी कर सकती है ये ट्रेन। तो अब देखना ये होगा कि अच्छे रूटों पर ये VANDE BHARAT EXPRESS आती है कि नहीं आती है, जहां पर ये एक सौ पचास के एम पी एच को भी अचीव कर सके। इस ट्रेन का अब आने वाला कल ही बताएगा कि किस तरीके से ये ट्रेन कामयाब होती है कि नहीं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम, भारत माता की जय।